हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही स्पेशल रेसिपी, व्रत में बनने वाली sabudana ki puri और रायता की रेसिपी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं ये स्पेशल रेसिपी। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज हम बनाएँगे व्रत में बनने वाली पूड़ी और रायता की रेसिपी, जो खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगती है। तो इसे आप व्रत जब भी करें तो बनाकर खा सकते हैं, बहुत ही इजी है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गैस पे हम एक कढ़ाई रखेंगे और मैंने यहाँ ये sabudana लिया है। तो इसे कढ़ाई में डालकर दो तीन मिनट के लिए हमें इसे हल्का रोस्ट कर लेना है, क्योंकि साबूदाने में हल्का मॉइस्चर होता है। तो जब हम इसे रोस्ट करेंगे तो सारा मॉइस्चर इसका निकल जाएगा और जब इसे पीसेंगे हम तो ये बहुत ही अच्छा पाउडर इसका बनकर तैयार होगा। तो इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए धीमी आंच पे रोस्ट कर लेना है। आप जब भी व्रत करें तो आप ये बनाकर खा सकते हैं और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगती है और बनाना भी बहुत सिंपल है। तो आपके लिए ये vrat wali recipe है। तो इसे हम दो से तीन मिनट के लिए इसे रोस्ट कर लेंगे अच्छे से। ये देखिए दो मिनट हो चुके हैं और ये अच्छे से रोस्ट हो चुका है। तब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। यहाँ मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया है। अब इसे एक मिक्सी के जार में डालकर हमें पीस लेना है, इसका बारीक सा पाउडर बना लेना है इसका। यहाँ मैंने सारा डाल दिया है जार में। अब इसे हम बिल्कुल फाइन पाउडर बना लेंगे इसका पीस कर। तो ये देखिए मैंने इसे पीस लिया। अब एक छन्नी की हेल्प से इसे हमें छान लेना है ताकि बिल्कुल बारीक पाउडर हमें मिले। तो इसे हम अच्छे से छान लेंगे। आप एक बार इस तरीके से ये पूड़ी बनाकर देखें, खाने में बहुत ही अच्छी लगती है और व्रत के लिए तो बहुत ही बढ़िया ये रेसिपी है। तो ये देखिए मैंने इसे छान लिया है, बिल्कुल फाइन पाउडर हमें मिल चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके हमें पानी इसमें मिक्स करना है। इसका हमें डो नहीं बनाना है, बल हल, बस हल्का सा पानी मिक्स करके ताकि ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। तो थोड़ा थोड़ा हमें करके पानी इसमें डालेंगे और इस बिल्कुल थोड़ा ही पानी इसमें डालना। ये देखिए पानी डालने की वजह से ये बिल्कुल हल्का फूल चुका है और सॉफ्ट भी हो गया है। अब इसे साइड में रखते हैं। और यहाँ मैंने चार आलू को बॉईल करके रखा था, तो इसके छिलके निकाल लेंगे। यहाँ मैंने सारे आलू छील लिए हैं। अब हमने जो sabudana को पीस कर रखा था, ये देखिए कितना सॉफ्ट हो गया है पानी डालने की वजह से। तो अब इसके, इसमें हम जब हमने आलू जो बॉईल करके रखा था उसे कद्दूकस करके डालेंगे। आप इसे कद्दूकस करके ही डालें, इस तरह हाथों से मैश करके नहीं डालें। कद्दूकस करके डालने से बहुत ही बढ़िया और नरम पूड़ी बनती है। तो सारे आलू को हम इसमें कद्दूकस कर लेंगे।
यहाँ मैंने सारे कद्दूकस कर लिए हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा जीरा डालेंगे और थोड़ा सा इसमें व्रत वाला नमक डालेंगे। जो लोग व्रत में नमक खाते हैं वो लोग डालें, और जो नहीं खाते हैं वो ऐसे भी बना सकते हैं। और थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स करके इसका बढ़िया सा हमें डो बना लेना है। ये बहुत ही सॉफ्ट सा डो बनकर तैयार हो जाता है, बिल्कुल इजीली बन जाता है। इसे हमें सारी चीज़ों को मिक्स करके अच्छे से डो तैयार कर लेना है इसका। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब कीजिएगा। ये देखिए, ये सॉफ्ट सा डो बनकर तैयार है। तब इसे साइड में रखते हैं। अब मैंने यहाँ एक कटोरी दही लिया हुआ है, तो दही को अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। इसका हमें रायता बनाना है। ये अच्छे से मिक्स हो चुकी है, तो अब इसमें थोड़ा सा व्रत वाला नमक डालेंगे और इसे भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब इसके तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो एक तड़का पैन लेंगे, उसमें एक चम्मच घी डालेंगे। घी जब अच्छे से मेल्ट हो जाए तो इसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे और थोड़े से हरी मिर्च और अदरक कटे हुए इसे भी डालेंगे और इसे अच्छे से पका लेंगे। ये तड़के वाली दही का रायता खाने में बहुत ही अच्छा लगता है, पूड़ी के साथ तो और भी अच्छा लगता है। अब इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और इसे भी मिक्स कर लेंगे। ये हमारा तड़का रेडी है। तब इसे हम दही में डालेंगे और ये हमारी तड़के वाली रायता तैयार है, जिसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। आप एक बार इसे ट्राई करके देखें, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारी बढ़िया सी रायता तैयार है। अब चलिए पूड़ी बना लेते हैं। तो पूड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ एक बटर पेपर लिया हुआ है और इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा ऑयल लगा दिया है ताकि ये चिपके ना। अब थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे जो हमने आटा लगा कर रखा था और हाथों पे गोल करेंगे और इस तरीके से बटर पेपर पर रखेंगे इसको। अब इसके ऊपर एक और बटर पेपर रखेंगे अब इस तरीके का हमें प्लेट ले लेना है और इसे इस तरीके से दबाते हुए पूड़ी हम बनाएँगे, जिससे ये बहुत ही ईजिली पूड़ी बन जाएगी। नहीं तो ऐसे बनाने में बहुत चिपकता है और इस तरीके से बनाएँगे तो बहुत आसानी से बन जाएगी। तो ये देखिए कितना बढ़िया ये पूड़ी बनकर तैयार है। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट पूड़ी बना है ये। ये देखिए बहुत ही बढ़िया से ये पूड़ी बन गई है। तो इसी तरीके से और भी बना लेंगे। एक लोई लेंगे, उसके ऊपर बटर पेपर लगाकर इस तरीके के प्लेट से दबाते हुए प्रेस करेंगे। इस तरीके से बनाने से पूड़ी बहुत आसानी से और बहुत ही बढ़िया पूड़ी बनकर तैयार हो जाती है। तो ये देखिए कितनी बढ़िया ये पूड़ी बन रही है। तो इसी तरीके से हमें सारे बना लेने हैं। अब इसे हम फ्राई करेंगे। तो मैंने यहाँ गैस पे कढ़ाई रखा है ऑयल डालकर। तो तेल हल्का गर्म हो चुका है, तब एक एक करके इसमें हम पूड़ी डालेंगे। ये पूड़ी बिल्कुल नरम बनती है क्योंकि इसमें हमने आलू बॉईल करके डाला है, जिसकी वजह से ये पूड़ी बहुत ही नरम और मुलायम बनती है। आप इस तरीके से बनाएं, बहुत ही अच्छी पूड़ी बनकर तैयार होती है और स्वाद भी इसका बहुत अच्छा लगता है। इसे दोनों तरफ से पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए हमारी फूली फूली कितनी बढ़िया फूल चुका है ये पूड़ी। तो अब इसे निकाल लेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया ये पूड़ी बनकर तैयार हुआ है। इसी तरीके से और भी पूड़ी फ्राई कर लेंगे। तो मैंने यहाँ सारे फ्राई कर लिए और ये हमारी vrat wali थाली रेडी है। तो मैं इसे देखिए पूड़ी तोड़ कर दिखाती हूँ कितना नरम ये पूड़ी बनकर तैयार है। तो आप भी इसे बनाइए इस व्रत में।